कई सुपरेट फिल्मों में काम करने वाली असी के दशक में धूम मचाने वाली हर तरह के रोल देने वाली और नाक पर गुसा रखने वाली एक्ट्रिस कौन थी जो कई डारेक्टर्स और आक्टर्स की पिटाई तकी ये बहुत खूब सूरत और टालेंटेड आक्ट्रिस रही थे ऐसा इनका खौफ था ये अक्ट्रिस कोई और नहीं बलकि असी के दशक की खूब सूरत और टालेंटेड आक्ट्रिस फरहार नाज हैं हैलो फ्रेंड्स मैं हूँ दीपती और आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा चानल फोर्थ आई सेनेमा आखिर क्यों इतनी खूब पहन और पैरो में 40-50 रुपे के चपल पहन के सेट पर क्यों बहुत जाया करती थी फरहा के माता पिता का तलाग जब वो 5-6 साल की थी तभी हो गया था इनकी माने माईके में रहकर अपने बच्चों की परवरिश की आपको बता दें कि फरहा नाज तबू की बड़ी बहन ह इनकी मा एक स्कूल टीचर थी फरहा शबाना आजमी की रिष्टे में भांजी हैं तबू और फरहा अक्सर इनके घर जाया करते थे जहां फिल्मी सितारों का आना जाना लगा रहता था फरहा खुबसूरत थी इसलिए कई लोगों ने फिल्मों में इने किसमत आजमाने को कह इसी बीच फरहा की उमर जब करीब 15-16 साल की थी तब देवानन अपनी एक फिल्म के लिए हिरोईन की तलाश कर रहे थे फिर उन्हें फरहा नास के बारे में पता चला इसके बाद फरहा नास को उनकी फैमली के साथ मुंबई बुलाया गया जैसे ही फरहा को देव सहाब ने देखा मानो देखते ही उनको उनके पसंद की हिरोईन मिल गई देखते ही उन्होंने अपनी अगली फिल्म के लिए फरहा को लॉंच करने का फैसला कर लिया इसी दोरान देवानन के दोस्त यश शोपडा भी अपनी नए फिल्म फासले के लिए हिरोईन की तलाश कर रहे थे जैसे ही यश शोप्रा को देवानन की हिरोईन का पता चला तो उन्होंने अपने दोस से बात की और कहा कि फिल्म फासले के लिए वो फरहा को लॉंच करना चाहते हैं फिर क्या था देव सहब ने यश शोप्रा की बात मान ली और फरहा को यश के हवाले कर दिया यश शोप्रा ने अपनी स्टाफ से फिल्म और शूट का पैटन फरहा को समझाने को कहा उस वक्त फिल्म युद की शूटिंग चल रही थी तब ही यश शोप्रा के स्टाफ ने फरहा को शूटिंग दिखाने के लिए उन्हें शूटिंग सेट पर ले गया तब ही फरहा के सेट पर पहुंसते ही सभी फरहा से मिलने आ गए फिल्म इंडस्ट्री का एक बड़ा शक्स भी उनसे मिलने पहुंचा तब फरहा बिल्कुल नॉर्मल कपडों में थी जो चपल उनके पैरों में थी वो तूटी होई थी तब ही उस शक्स ने उने उपर से नीचे तक देखा और उन पर उनी के सामने टूटी चपल के लिए हस्त पड़ा और कहा ये है ये शोपड़ा की हिरोईन उनका ये बिहेवियर देख फरहा घर जाकर बहुत रोई फिर फिल्म फासले शूट हुआ और रिलीज हुई पर ये फिल्म कुछ खास नहीं चली फरहा ने इस फिल्म से सब का ध्यान जरूर खिच लिया था जिसके बाद बहुत बड़े बड़े प्रोडियूसर्स फरहा को अपने फिल्म के लिए साइंग करना जाते थे इसके बाद बहुत सारी सुपर हिट फिल्म में फरहा ने वॉलिवूड को दिया अब फरहा के पास सब कुछ था जो एक हिरोईन के पास होता है लेकिन उनको वो शक्स आज भी याद था जिसने उनकी टूटी हुई चपल पर मजाक उड़ाया था इनका मूड कम कैसे क्यों खराब हो जाए ये जान पाना बहुत मुश्किल था इनके गुसे का शिकार सबसे पहले चंकी पांडे हुए थे इस बात को खुद फरहा ने बताया था एक बार फिल्म कसम वर्दी की शूटिंग चल रही थी और इसी शूटिंग के दोरान उन्होंने चंकी पाणने की पिटाई कर दी थी उन्हें चंकी I am the man कहकर बड़े इशारे करते थे पहले फरहा उन्हें समझाई पर वो माने नहीं तो उनकी सरयाम पिटाई कर दी ये घटना खूप सूरक्यों में था एक बार फरहा तो चंकी को जान से माने थक की धमकी दी थी चंकी के अलावा उनके गुस्से का शिकार एक प्रोडियूसर भी हुए थे फिल्म की सेट पर उन्होंने एक प्रोडियूसर को एक ठपड जड़ दिया था क्योंकि producer का behavior अच्छा नहीं था एक बार तो उनोंने अनील कपूर और मादूरी दिख्षित को भी धमकाया था फरहा के personal life की बात करें तो फरहा ने दारा सिंग के बेटे बिंदू दारा सिंग से शादी की और एक बेटे की मा बनी लेकिन फिर कुछ समय बार ये पती-पतनी अलग हो गया फिर फरहा ने सुमित सहेगल से शादी कर ली फरहा अपने गुस्चे और गलत फैसले का शिकार हुई और फिल्मों से उनका करियर खत्म हो गया 2005 में उनकी लास्ट फिल्म आई फिर वो गायब हो गयी वेल गाईज फरहा का ये गुस्चेल रुब जानके आपको फरहा कैसी लगी हमें कॉमेंट करके जरूर बताइएगा वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर केजिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा